Hello friends, welcome to my channel beauty and hairstyles. आज मैं आपके लिए बहुत ही स्टनिंग सा unique hairstyle लेके आई हूँ जो कि international hairstyle और बहुत ही अच्छा लगेगा। देखिए, आप देख रहे हैं कि किस तरह से ये जो हेयर स्टाइल है कितना प्रिटी लग रहा है ना। इस यही हेयर स्टाइल हम आज क्रिएट करेंगे। तो फ्रेंड्स बिल्कुल इजी है, सिर्फ एक स्टेप को आपको फॉलो करना है। वो क्या वो मैं आपको बताऊंगी। लास्ट में मैंने एक हाई पोनीटेल क्रिएट कर ली है और एक दो सेक्शन ले लिए हैं। फ्रंट में मैं बिल्कुल सिंपल सा हेयर स्टाइल क्रिएट कर रही हूँ, ज़्यादा जो है हैवी हेयर स्टाइल क्रिएट नहीं कर रही, बिल्कुल सिंपल सा। आप देखिएगा मैंने कॉम लिया है और इसमें इस तरह से इसे जो है एक सिंपल सा जो पैटर्न है वो क्रिएट कर लिया। बिल्कुल यानी कि जो हमारा हेयर स्टाइल है आज, जो बैक से जो है हेयर स्टाइल हम बना रहे हैं वो बहुत ही यूनिक और अच्छा बनाने जा रहे हैं। तो फ्रंट से हमने थोड़ी सी सिंपल लुक ली है और इसको हमने क्या करना है, यहाँ से हल्की सी वेव लेकर हमने इसको एक जो हमने हाई पोनीटेल बनाई है उसके ऊपर टाई अप कर देना है, उसके ऊपर से फोल्ड कर दें। और जो हमारा दूसरा सेक्शन है ना, यानी कि दूसरे साइड का सेक्शन है, उसको भी हम सेम इसी तरह से ही सिंपली जो है उसको टाई कर देंगे। अगर आप चाहते हैं थोड़ी बहुत वेव्स लेना तो आप इजीली इसमें भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप यहाँ पे अपनी जो वुडन स्टिक है वो लीजिए, उन्हें अच्छे से टाई कीजिए, उसकी उनकी पोजीशन लीजिए और इस तरह से आप आसानी से अगर वेव्स कोई क्रिएट करना चाहते हैं। ये बिल्कुल सिंपल सा हेयर स्टाइल जो है मैं फ्रंट का क्रिएट कर रही हूँ। फ्रंट का मैंने ज़्यादा हैवी हेयर स्टाइल क्रिएट नहीं किया है क्योंकि हमारा आज का जो हेयर स्टाइल है वो बैक से है। बैक से बहुत ही सुंदर और यूनिक लुक आने वाली है। तो बिल्कुल इस तरह से आप जो है अपने पैटर्न को अगर बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। अगर कोई भी हेयर स्टाइल आप करना चाहते हैं फ्रंट का तो आप कर सकते हैं। मैं बहुत सारे हेयर स्टाइल आपके लिए आगे भी लेके आऊँगी। ये तो इस तरह से आप जो है अपनी वेव्स अगर चाहते हैं तो क्रिएट कीजिए और इसको स्प्रे से सेट कर दीजिए। तो हम अब देखते हैं जो हमारा साइड वाले हेयर्स हैं उसको भी हम सिंपली टाई करेंगे, जैसे कि आप देखते रहिए किस तरह से हम काम कर रहे हैं। तो जब हम बैक से स्टार्ट करेंगे तो मैं आपको इसकी फिर से बताऊंगी कि हमने इसे किस तरह से बनाया है।
सो फ्रेंड्स, हमने क्या करना है, एक डोनट लगाना है। जैसे हमारी पोनीटेल है ना, हाई पोनीटेल हमने क्रिएट करनी है, डोनट लगाना है और डोनट को अपनी you pins की हेल्प से इन्हें अच्छे से टाई अप कर देना है, इसको सिक्योर कर देना है हर एक साइड से। अब हमने क्या करना है, अब छोटे छोटे से सेक्शन लेने हैं, छोटे छोटे से सेक्शन, और उनको you pin की हेल्प से हमने यहाँ पर जिस तरह मैंने एक सेक्शन लिया है ना, इस तरह आपको you pin की हेल्प से इसे टाई अप कर देना है थोड़ा सा। इस तरह से हमने डोनट के सराउंड छः सेक्शन बनाने हैं, छः से सात सेक्शन आपके बनेंगे छोटे छोटे से डिस्टेंस पे, थोड़े थोड़े से डिस्टेंस पे। और ये जो सेक्शन है आपको पर्टिकुलर पैटर्न फॉलो करते हुए लगाने हैं और छोटे छोटे से सेक्शन बनाते हुए आपने इन्हें लगा देना है। जैसे कि आप देख रहे हैं मैं लगा रही हूँ, इसी फॉर्मेशन में आपने छः से सात सेक्शन बनाने हैं, you pin की हेल्प लेनी है और you pin की हेल्प से आपने इन्हें लगा देना है। बहुत ही आसान है, बिल्कुल इजी वे है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमने छोटा सा सेक्शन लिया और ये जो है यहाँ पर हमने नीचे की साइड भी, यानी कि चारों, इसके चारों साइड हमने लगानी है, कवर करनी है। अब हमारे जो हेयर्स बच गए हैं, देखिए हमने सारे साइड्स कवर कर दिए, नियर अबाउट छः सिक्स टू सेवन सेक्शंस जो है हमने you pin की हेल्प से यहाँ पे टाई अप कर दिया, रफली टाई किया है अभी।
और अब हमारे बीच के सेंटर के हेयर्स बच गए हैं, है ना। अब देखिए हेयर्स बच गए ना। अब इन हेयर्स में हमने क्या करना है, एक और डोनट डाल देना है। आपने क्या करना है, इसमें एक और डोनट जो है आपने डाल देना है। एक और डोनट डाल के जैसे कि आपने इसको भी अच्छे से सिक्योर कर देना है, you pins की हेल्प से चारों साइड से अच्छे से सिक्योर करना है। प्रॉपरली दोनों डोनट्स को अटैच कर देना है। अटैच करके आपने जिस तरह से ये जो छोटे छोटे सेक्शन नीचे बनाए थे उसी तरह से ही ऊपर भी छोटे छोटे से सेक्शन इस तरह से बनाएंगे, लेकिन अभी नहीं बनाएंगे, ये हम बाद में बनाएंगे। पहले हमने जो नीचे वाले सेक्शंस बनाए थे उन पे काम करते हैं। तो हमने यहाँ से एक सेक्शन उठाया, जैसे कि हमने यहाँ से एक सेक्शन उठाया है। ये जो सेक्शन है हमने यहाँ पे कॉम्ब लेना है जो कि टेल कॉम्ब है। टेल कॉम्ब की हेल्प से हमने यहाँ पे बैक कॉम्बिंग करनी है। छोटे छोटे से बैक कॉम्बिंग्स करनी है और सारे हेयर्स में नीचे तक हमने बैक कॉम्बिंग करनी है। बैक कॉम्बिंग करने से क्या होगी, हमारे इस सेक्शन में स्ट्रेंथ आ जाएंगी। आप चाहें तो ऊपर क्लिप लगा सकते हैं ताकि आपको एक स्ट्रेंथ मिल जाए, आपको एक स्पेस मिल जाए, एक सरफेस मिल जाए। और इस तरह से बैक कॉम्बिंग करके इसे अच्छे से छोटे छोटे स्टेप्स में बैक कॉम्बिंग करनी है और इसे नीट एंड क्लीन कर लेना है। नीट एंड क्लीन करके आपने इसमें हेयर स्प्रे का यूज़ करना है। हेयर स्प्रे का यूज़ करने से जो जितने भी छोटे छोटे से फ्रीजी हेयर्स हैं वो बैठ जाएंगे। उसको अच्छे से अपने फिंगर्स की हेल्प से ब्लेंड करना है और इसको फिर से इसको बैक कॉम्ब की हेल्प से छोटे छोटे फ्रीजी हेयर्स को बिठा देना है। ये आपने करना है। अब आपने ये जो सेक्शन क्लिप आपने ऊपर की साइड लगाया था उसे उतार देना है, ठीक है। प्रॉपरली हेयर स्प्रे करना है। हेयर स्प्रे करके छोटे छोटे फ्रीजी हेयर्स को बिठा देना है। आपको एक सेक्शन मिलेगा और एक स्ट्रेंथ आएगी सेक्शन में, ठीक है ना, जिससे आपका जो मिनी मिनी रोज सेंटर है वो क्रिएट होगा। हमने फिंगर की हेल्प से हमने फिंगर लेनी है और फिंगर के चारों साइड इसको इस तरह से टर्न घुमा देना है। सो फ्रेंड्स, इस तरह से टर्न लेने के बाद आपने नीचे की साइड एक you pin से इसे अटैच कर देना है, you pin से, ताकि ये अटैच हो जाए अच्छे से। और ऊपर से एक क्लिप जो है यहाँ से ऊपर की साइड इस तरह से लगा देंगे, नीचे you pin ऊपर क्लिप। अब ये जो हमारा सेक्शन आया है इसको हमने धीरे धीरे फोल्ड करना है और ऊपर की साइड हमने स्पेस क्रिएट करना है। फ्लावर का जो सर्कल सर्कुलर फॉर्म में फ्लावर हमने क्रिएट करना है। और उसके लिए आप क्या कर सकते हो, आप वुडन स्टिक्स का यूज़ कर सकते हो, you pins का। इस तरह से हमने एक जो है एक वेव क्रिएट करनी है जो कि सर्कुलर फ्लावर वे होता है वो क्रिएट करना है। और इसके लिए हमें क्या करना है कि यहाँ पर हम नीचे एक फिर से एक you pin लगाएंगे और यहाँ पर एक वुडन स्टिक का यूज़ करेंगे। वुडन स्टिक क्या करेगी, इसको एक पाथ देगी। देखिए किस तरह से ये पाथ दे रही है ना कि इसको किस साइड से जाना है, ये जो है वुडन स्टिक का काम होता है।
इस तरह से हम अपने हेयर्स को अच्छे से, नीचे वाले हेयर्स को भी अच्छे से प्रॉपर नीट एंड क्लीन करेंगे और उसको भी इसी तरह से वेरिएशन देते हुए एक वुडन स्टिक लेंगे एक और और you pin लेंगे और उनको भी बैक साइड पे एक डायगोनल यानी टेढ़ी लगानी है। और टेढ़ी लगाने के बाद उसको इसको फिर से हमने राउंड फॉर्म में ब्लेंड करना है। You pin से नीचे इसके बेस को तैयार करना है, स्ट्रॉन्ग बनाना है ताकि ये हिले ना और निकले ना। और जो रेस्ट ऑफ हेयर्स हैं इन्हें अच्छे से नीट एंड क्लीन करके आपने यहाँ पर इसे नीचे की साइड लाकर इसके अंदर डाल देना है, यानी कि टेल कॉम की हेल्प से आपने छोटे छोटे फ्रीजी हेयर्स को बिठाना है। और ये जो हमारे रेस्ट ऑफ हेयर्स हैं इनको आपने नीचे की साइड ले जाकर यानी कि सारे हेयर्स को आ, इसको अच्छे से बैक साइड ले जाकर you pin की हेल्प से यहाँ पे अटैच कर देंगे। तो you pin की हेल्प से आपने इन्हें अटैच कर देना है। तो ये जो आपका फर्स्ट सेंटर क्रिएट हुआ है, यानी कि जैसे हमने ये एक सेंटर बनाया है ना, इसी तरह से ही आपने, जैसे हमने ये एक बनाया है इसी तरह से ही आपने सारे क्रिएट करने हैं। जितने भी हमने नीचे छोटे छोटे से सेक्शन लिए थे ना, उन्हीं के साथ क्रिएट करने। जैसे कि हमने दूसरा सेक्शन लिया है, सेम चीज़ आप जहाँ पे आपने इसे बनाना है वहाँ पे you pin की हेल्प से इसे होल्ड कर दें और सेम पैटर्न क्रिएट करें, सेम तरीके से बैक कॉमिंग करें, हेयर स्प्रे करें और आप देखिए कि मैं किस तरह से क्रिएट कर रही हूँ। जब हमारे नीचे के सारे क्लियर क्लियर हो जाएंगे फिर हम ऊपर से करें।
सो फ्रेंड्स, हमने साइड के सारे पैटर्न क्रिएट करने कर लिए हैं, ऊपर का रह गया है, इसको भी हम इसी तरह से ही क्रिएट कर लेंगे। तो जैसे ही आपके सारे पैटर्न क्रिएट हो जाएंगे ना, आप देखिए आपके साइड के सारे जो है बन चुके हैं। अब जो दूसरा डोनट आपने लगाया था, जो सेंटर के हेयर्स थे, उसमें भी आपने इसी तरह से छोटे छोटे से सेक्शंस बनाने हैं और डोनट में you pin की हेल्प से टाई अप करना है। यानी कि जो आपके स्पेस है, जितने स्पेस पे आपने रखना है उतने स्पेस को बनाकर वहाँ पे इसे टाई अप कर दीजिए और रफली टाई अप कीजिए। और फिर इसी तरह से ही आपने जो है छोटे छोटे से जो है मिनी जो हेयर स्टाइल्स है, मिनी रोज़ जो हैं वो बनाने हैं और आपका ये वाला पैटर्न भी इसी तरह से ही बना के कंप्लीट हो जाएगा। तो ये पैटर्न, ये जो पार्ट है मैं स्किप कर रही हूँ क्योंकि ये ऑलरेडी मैंने बता दिया है। जिस तरह आपने ऊपर के बनाए हैं सेम पैटर्न आपने इस तरह से फॉलो करते हुए यहाँ भी बनाना है। इसी तरह से ही राउंड मूव करते हुए यहाँ भी सेम पैटर्न फॉलो करना है। अब जब यहाँ पे सेम पैटर्न आप फॉलो कर लोगे, देखिए हमने यहाँ पे देखिए जो हमने स्पेस ले लिया है, ठीक है, और यहाँ पे भी हम सेम पैटर्न फॉलो कर लेंगे। और सेम पैटर्न फॉलो करके हम, मैं आपको बाद में दिखाती हूँ, और जो सेंटर के हेयर्स हमारे फिर से बच जाएंगे, तो हमारे ये पैटर्न जो है हम फॉलो कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, ये देखिए हमने से वाला पैटर्न भी फॉलो कर लिया, हो गया हमारा कंप्लीट। अब हमारे सेंटर के हेयर्स बच गए। सेंटर में भी हम एक रोज़ इस तरह से ही छोटा सा रोज़ जो है मिनी रोज़ क्रिएट करेंगे। ये बहुत बड़ा सेक्शन है, हमने छोटा सा सेक्शन लेना है, छोटे सेक्शन के साथ काम करना है और छोटे सेक्शन के साथ इसी तरह से ही एक छोटा सेक्शन लेंगे, रेस्ट ऑफ हेयर को साइड में करेंगे और इसे भी यहाँ पे मिनी रोज़ जो है वो क्रिएट कर देंगे। सो फ्रेंड्स देखिए, जैसे कि हमने सेंटर में भी एक जो है छोटा सा मिनी रोज़ बना दिया है ना। तो ये हमारे जो रेस्ट ऑफ हेयर्स हैं इनको आप दो तरीके से यूज़ कर सकते हो। देखिए इसका हेयर रोज़ तो बन नहीं सकता क्योंकि हमारे पास स्पेस नहीं है। स्पेस नहीं होने की वजह से आप क्या करोगे, इन्हें जो बाकी हेयर्स हैं आप एक ही सेक्शन में या दो सेक्शंस में इन्हें अपने जो रोजेज़ के बीच में से निकाल कर आप इन्हें अच्छे से इसको इन्हीं हेयर्स में मिला दोगे। तो ये हमने जैसे कि हमारा ये स्टाइल हो चुका है और हमने जो ये जो हमारा ये छोटा सा सेक्शन है इसको भी हम आ, अपने जो रोजेज़ हमने छोटे छोटे से बनाए हैं, इनमें से निकाल के इन्हीं में ही मिक्स कर देते हैं, यानी कि छोटे से सेक्शन लेके। देखिए इसको हम हल्के से थोड़ी सी बैक कॉम्बिंग वगैरह करके इसमें से निकाल के हम इसे मिक्स कर देंगे इन्हीं में ही, यानी कि जैसे भी आपको सही लगे आप उस तरह से इनको एडजस्ट कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। और रोजेज़ के बीच में से ही निकालना है, यानी कि दो रोजेज़ के बीच में से निकालना है, ऊपर से तो नहीं निकाल सकते वरना आपका पैटर्न ख़राब होगा, इसलिए साइड से निकालें और प्रॉपरली निकालें, जैसे भी आपको ठीक लगे उसके अकॉर्डिंग एडजस्टमेंट करें। ज़रूरी बिल्कुल भी नहीं है कि आपको इसमें रोज़ ही क्रिएट करने हैं, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि हमारे पास जो हेयर्स बचते हैं उन हेयर्स का हमने क्या करना है, क्या टेक्निक यूज़ करनी है, वो कम्प्लीटली आप पे ही डिपेंड होती है। तो मैं इनको कर देती हूँ सबको एडजस्ट। आप देखते रहिए कि मैं किस तरह से इन्हें एडजस्ट कर रही हूँ। मैंने बिल्कुल रोजेज़ के बीच में से इनको निकाल लिया है और इसको हमने टाई अप कर दिया है। अब सो फ्रेंड्स, हमने सारे एडजस्ट कर दिए। अब ये जो हमारी एक्सेस, ये जो हमारी वुडन स्टिक्स हैं, ये जो हमने क्लिप्स लगाए हैं, इनको हम निकाल देते हैं। इनकी अब हमें कोई नीड नहीं है और इनको हम आप अच्छे से निकाल दीजिए, क्योंकि फ्रंट हमारा वेरिएशन क्रिएट करना मकसद नहीं था, जो थोड़ी बहुत ही हुई है, लेकिन हमारा जो वे था हम बैक में क्रिएट करना चाहते थे वो हमने कर लिया है। जो बैक की भी सारी जो वुडन स्टिक्स हैं वो हम क्लिप्स हैं वो निकाल देते हैं। केयरफुली आप निकाल लें, वैसे तो ये ईज़िली निकल जाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने किस तरह से इन सारे क्लिप्स को और जो स्टिक्स हैं इन्हें निकाल दिया है। बहुत ही ईज़िली आप इन्हें निकाल सकते हैं। अब आप इन्हें डेकोरेट कर सकते हैं, आप मोती के हेल्प से डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने छोटे छोटे से फ्लावर्स लिए हैं, हर एक रोज़ के अंदर मैं एक छोटा सा फ्लावर डाल देती हूँ। ये कम्प्लीटली विश डेकोरेशन से ये और भी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे आप क्या कीजिए, छोटे छोटे फ्लावर्स की डेकोरेशन कर दें, जिससे आपका हर एक रोज़ जो है वो सेपरेटली नज़र आएगा और बहुत ही अच्छा लगेगा और बहुत ही यूनिक लुक आएगी। तो आप देख रहे हैं कि मैंने किस तरह से मैंने छोटे छोटे रोजेज़, छोटे छोटे से फ्लावर्स जो हैं इनके अंदर डाल दिए।
और इनको कर दिया है मैंने यहाँ पे डेकोरेट। तो इस तरह से आप डेकोरेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स I hope so कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर आपको ये पसंद आया तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कहिएगा। तो thank you ये वीडियो देखने के लिए। और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप मेरे channel beauty and hairstyle से मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, मैं उसका आपको आंसर दूंगी। आ, तो thank you friends, thank you video देखने के लिए। और इस हेयर स्टाइल के बारे में आपके क्या व्यूज़ हैं मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये हेयर स्टाइल कैसा लगा। तो friends I hope so, thank you, good bye.